अलो बच्छों बच्छों आज आप पड़ाओगे एल्कोहल्स, फिनोल्स एंड इथर्स के बादे। सबसे पहले इंट्रोड़क्शन इंट्रोड़क्शन जैसे कि एल्कें होता है और एल्केंसे अकitter है फार यो भॉकिव यग इंट लिए जाए और उसकी जाए है इक हैड्रोक्शिट ग्रूपशाए है उससे अगर फारूजन निकल दिया है और उसकी जाए है वोस लगा दिया तो यह बन जैगा योग इस यज़ एक हैल system इसके बारे में यह जैसे मोनो हाइड्रिक होते हैं और पॉली हाइड्रिक होते हैं तो इसके पहले मोनो हाइड्रिक अगर एक हाइड्रिक गुरूप है तो यहाँ पर जैसे CH3OH मिथेनल यह मिथाइल को मनें बहुता है इसका मिथाइल एल्पॉल विताल को मिथेनल, मिथेनレ though we can feel to get motion to S5. जैसे हैं बिताल को मिथेनल को मि रहां बहाँ किसमें यह जाइड्रिक हैं प immersion पर इसके एक बताम है इसमे एक को तुरुप यह मिथेनल हैं वहाइड्रिक रहएड्रिक है एक किसमें— homepage तो यहां पर यह 1 degree carbon से जोड़ा हुआ है, तो इसको प्राइमरी अल्पॉल हुआ हुआ है, अगार मालीजिए, secondary, CH, CH3, और यहां hydrogen लगा हुआ है, यह 2 degree carbon से लगा हुआ है, इसको secondary secondary alcohol और इसका नाम होगा, propane, propane to work, तो propane to work है, यहाँ isopropyl, common name isopropyl alcohol भी बोलते हैं, isopropyl alcohol, इसी तरीके से, अगर यहां CH3 है, और इधर CH3 है, इधर CH3 लगा हुआ है, तरस्षी carbon से जुड़ा हुआ है, अधर alcohol, adoxyl group, यह 3 degree carbon है, यह तरस्षी alcohol है, तरस्षी alcohol और इसको कहेंगे 2-methyl, 2-methyl propanol, propane to work, इस तरह से, यह तरस्षी alcohol है, तो इस तरह से, यह तरस्षी alcohol होगे, अब इसके बाद में, polyhydric alcohol, इसको मेटा देता हूँ, polyhydric alcohol, यह monohydric होगे, दूसरे होगे, वो है polyhydric alcohol, दूसरे डाइब, polyhydric alcohol, polyhydric alcohol, polyhydric alcohol, इसमें जब से, दू हाइड्रोक्षी गुरूप है, CH2, OS, CH2, OS, दूसरे होगे, दूसरे होगे, तो इस तरह से, खोई भी भी बाद, खोई भी तूसरे होगे, तो इसको बोलते हैं, ethylene glycol, common name, ethylene glycol, यह इसका common name होगा, common name, ethylene glycol, आई पेशे नहों होगा इसका, ethane-12-diol, ethane-12-diol, इसका पस्क्री हाइड्रीक अलगोव, जासे, त्री हाइड्रीक अलगोव, त्रीघराल गुडल्ड और इसको बोलते हैं और वैसे प्रौपेंग 1,2,3,3,1,2,3,2,1,2,1,2,2,2,3 और पॉलिवाइड्रिक अल्कॉहाल, अब इससे बाद में आते हैं, ऐलाइलिक अल्कॉहाल, इसमें जैसे ये डबल बॉंड वाल जियोगा इस तरह से डबल बॉंड लगा होगा, और फिर इसके बाद एक इस तरह से और यहाँ पर सी एशू और यहाँ पर सी एल्ड जैसे, यानि डबल बॉंडेट कार्वन की बगल वाले कार्वन से अगर खैलाई गुरूप लगा होगा है, तो यह इसको बोलेगे हैं, यानि डबल बॉंडेट कार्वन हैं, उसके बगल व वह अप्रेस नाम होगा इसका नमने करेंगा 1,2,3 तो यह हो जाएगा प्रॉब टू इन और वन और प्रॉब टू इन वन और इस तरह से यहां प्रेया दान मालेजिए यहां लगा हुआ है यह इस तरह से जल की यहां और इसको नाम होगा यहां यह हो जाएगा यह फास्ट आपन है तो इस पर यह फंग्शन पुट लगा है इसलिए यह तो यह हो जाएगा 1-Cyclo-H1-E-Nyl-Methanol All-Methanol Arlmethanol Vinyl Alcour Next type, Vinyl Alcour इसमें Double Bonded Carbon से Double Bond होगा और यहीं पर Hydroxyl Group लाएगा Double Bonded Carbon से Hydroxyl Group लाएगा रहता है तो देटीन जोने is Vinyl Alcour इसमें इसको बहु बो लेंगे इत्थी नौल लेकिन यह अनिस्टिबल होता है यह टोटो मेरे स्मोगी यह इनौल फॉर्म है यहां पर यह तो इधार सिप्ट कर दाएगा और यह डबल पॉंड है वो यहां सिप्ट रहता है इस तरह से तो यह बन्जाएगा C as 3 C as इत्थी नौल तो इस थाईब सही यह बनाइल ईकोहल और लिकोर हैं बल्पजाइल ... बल्पजाइल अबल्पोहल यह को निदेग रिकाएल यह पिःङल अबल्पजेश विदधा हैं फिप ता चनमेयल यह यह नैज महई बला उडिन गाएल बला फिटाइल और यहां एक CS2 लगा हुआ है और जियानि यह अल्काय गुरुप लगा हुआ है और उससे हैंड़ा ऑक लगा हुआ है इसके होगे वेन्जाईल ऐलकॉआ यह होगा जिसे है फरस्ट कारवन है यह फंक्साव हुआ प्ता लगा हुआ है यह साइड़ शीन होगे तो वन फिनाई दोनों ही नाम सही है इसके वन फिनाइल मिथेनॉल होगा इसी तरीके से बेंजाइन की केटिगरी में यहां जाते हैं तो यहां पर यह फिनाइल इथेनॉल के बारे में इंटोड़क्शन है अब इसके बाद बाद फिनोल्स के बारे प्रेंग, बारे में प्रेंडां ऑम, फिनोल्स फिनोल्स ल्यानि बेंगेन फिन्से याज्र सिंनितरा बीडर्बा को साफचिते है बनीध्येन आगर छिग्रम होगा फिनसे वस्तार्टी मैं पंजल मैं बेंचनी कुर। रोसों से बंजीन से आलक Sense रोटा राता है, फिर इंपर रहता है।ぇकिन, penolfिल में बैंजीन के Portal एक को बलें, पिनोल, hydroxybengyal, hydroxybengyal भी पिलता हैं इसको, hydroxybengyal और फिनोल, ये भी चेलिया, और पिनोल स्वी, और नांनी ये यहा, इसमें भी ये monohydric होंगे, यहां अगार माली यह लगा हुआ है और यहां CH3 लगा हुआ है इसको भूले में टू मिथाइल फिनोल यहां अगा है इसको और फिनोल इसको और फिनोल अर्थो क्रिशॉल भी गोह रिखता है और यहां उस्चाइब और फिनोल जया हुआ है तो उसक्के तरह से अगर वन्जी दिंग से हैं अदयक्सिल गोट और मेंठा पॉइशन पर छी त्री लगा हुआ है भूर्विंहां फरी मेथाइल फिनाल या फिर मेटाक्रीसोन अगर मालेते हैं यहां यह जोड़ा हुआ है हाईड्राउसिल गुरूग और परभू इसके गुरूग लगा है फिर मेथाइल फिनोन या फिर फिर पाराकु खला है एक और फैमस नाम है इसमें, कि यहां पर दंजी नेंगा है, हाँ O-S गुरुप लगा है, यह नाइट्रो गुरुप लगा हुआ है, हिदा नाइट्रो गुरुप लगा हुआ है, हिदा नाइट्रो गुरुप लगा हुआ है, हिदा भी नाइट्रो गुरुप लगा हुआ है, 246 antimatter drinitro trinitro phenol बि겠죠 तो इस्तार है से Grund एक स्ट्म dihydrical any polyhydrical यहाई थाख बाल गएं, polyhydric मैं, dihydric phenol, dihydric phenol, तो यहाँ अगा 2 hydroxyle गुप लगें हुआ है, when jean-in-se, 2 hydroxyle गुप लगें, यहाँ और 8 ये, इधान लगा हुआ है, तो यह जाहिएगा 1,2,2-died-hydroxy-benzen या फिर इसको इसका दूसरा नाम है catechol और अगर मालिए यह बेंजी रिंग से तो hydroxyl ग्रूप metaposition का लगए हुए हैं तो इसको 1,3-died-hydroxy-benzen या फिर इसको बोलते हैं रिशोर्शी नॉर्ड रिशोर्शी नॉर्ड अगर मालिए पैरा पोईशन पर लगए हुए हैं तो 1,2-2-2-2-6-1,3-4-1-2-5-1-4-1-2-2-6-4-1-25-1,4-1-25-1-5-5-5-5-6-1-5-5-1-5-5-3-2-6-7-6-6-7-1-1-9-6-1-9-0-6-6-7-7-6-6-7-9-7-6-7-6-1-8-0-1-9-7-8-7-8-godysz राइईडरिक अलगोल, पॉली हाइड, राइडरिक अलगोल में है, राइडरिक फिनल में हैं, यहाँ पर यह इसको, एक पर एक्जामपल यह है, OH भुरुपगार थीन दके मुझो ट्राइडरिक हो जाए गए, OH और यह की है, OH जोलोच दढ़ा है, 1,2,3-tri-hydry-benzene tri-hydroxy-benzene tri-hydroxy-benzene और इसको pyrogelol भी बुलते हैं pyrogelol pyrogelol भी बुलते हैं तो यह हो प्या phenols का introduction अब इसके बाद में ethers ethers के बारे में ethers ethers दो दाइक ethers होंगे symmetrical ethers symmetrical ethers symmetrical ethers symmetrical ethers two ethers group है oxygen से दोना तरब same group लागे होंगे जैसे CS3 CS3 उन्हों बुलेंगे methoxy methoxy methyl अज़र यहां CS3 डाओ है और यहां CS3 डाओ है और इदर यहां CS2 and CS3 तो यह हो गया इदार O और यह CS2 CS3 इसको बुलेंगे ethers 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 Common name क्या होगा, इसका Dalai, Methyle, rodzern ये common name होगा ये iPhoneC name होगा इसी तरह से इसका common name होगा Dalai, Ethyle, kilometers तो ये तो हो गया,, SEPETICAL एधर के बादेमे, ऑनसमें स्यमेट्रिकलald एथर के बादेमे, ओनसे में एधर्फ्रफ्रेघ लगा हूए, औख्रीयन और एधर्फ्रस्ट्जीह हुआ है, एधर्फ्रम एथर्फ्रम लगा हूए, एधर्फ्रम gibi और एधर्पismo egyधर RF यििशिस्थम appeals is इसमें दौना तरफ डिफ्रेंट गूर्प लगें एक मेथाइल गूर्प है और एक इथाइल गूर्प है तो इसमें इसको बोलेंगे मिथाक्सी इथेन इसको मिथाक्सी इथेन गें इसको इसको मिथाइल मिथाइल एथर अलपाबेट इसको मिथाइल इसको मिथाइल गूर्प लगा हुआ है oxygen और इती है CS3 लगा हुआ तो इसको बुलेंगे बैसे तो इसका नाम है Anisol Anisol नाम है इसका यह भी आपेशी में सुमा लिए Anisol में और बैसे कहेंगे जाइब दूसरा होगा इसका Methoxy Benji Methoxy Benji ठीक है बच्चा तो यह एक ethos अब इसमें cyclic ethos भी होते है cyclic ethos cyclic ethos cyclic ethos ethos cyclic ethos भी होते है जैसे यहां CS2 CS2 और यह oxygen इसको बोलते है oxygen ray oxidant बोले है अगर यहां CS2 यहां CS2 और यहां CS3 को लगा हुआ है और यह oxidant बोलते हैं और दूसरा नाम इसका epoxy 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 group है ही है और कितने darkman है इसमें तो दो कार्म में अला ethene alken होगा ethene epoxy ethene दो नाम के यह नाम भी है यह नाम के यह नाम के यह सेकंड carbon पर मिथाल गूप लगा है 2-methyld oxidant दूसरा नाम के यह होगा अगर numbering इसकी numbering numbering अगर करें इसको तो just epoxy group को 1-numब दिया जाए तो 1-2-3 इसका रहे नाम है यह 1 carbon 2-carbon और 3-carbon तो यह होगा, फिर 1,2, epoxy, 3-carbon वाला compound है, तो propane, इसी तरीके से, एक और देखाएं इसमें, यहां पर यह नम्मर नहीं है, यह नम्मर नहीं है, यह नम्मर यह नम्मर यह नम्मर और त्री नम्मर का देखाएं, इस तरह से करें, देखाएं, यहां पर C-S, और इधर B-C-S, C-S 3 लगा होगा है, इधर B-C-S 3 लगा है, तो नम्मर और C-S 3 लगा है, यहां Oxy नहीं है, यहां पर 1,2,3,4, 2nd or 3rd का नम्मर अगर Epoxy गुरूप लगा होगा है, तो इसका Epoxy में इसका नम होगा 2,3 Epoxy 4,4% कारण माला G-S, और वैसे इसकी नम्मर अगरें गरेंगा होगा है, तो यहां नम्मर अगरेंगा होगी, तो 2,3 Epoxy, तो यह इस तरह से इस तरह से यह बच्चो एथर्स का इंट्रोडक्शन है किस तरह से इंकनोमेंट के लिए चला है तो वो इंट्रोडक्शन था आप लोग पढ़ते रही है